नमस्कार दोस्तों सेल्फिष्टेडी यूटूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस से जुड़े हुए कुछ सावल आपको बहुत जादा परिसान कर रहे होगे कि यूपी पुलिस ने जो दरोगा की भरती के लिए बोला था यानि के हमारे मुख्यमंत्री योगिया दित्यनाथ और जो पुलिस भी भाग के हेड है उन्होंने जो अकबार में एक छोटा सा आर्टिकल दिया था कि भरती दरोगा की आने वाली है आखिर वो कब तक आएगी ठीक है और फिर दूसरा सवाल आपका आता है कि फायर में जेल वर्डर की जो परिक्षा है वो आखिर कब तक होने वाली है ठीक है और फिर तीसरे नमबर का सवाल आपको एक होर परिसान कर रहा होगा कि कौंश्टेवल 99568 का जिन लोगों ने परिक्षा दी हुई है उनका रिजल्ट आखिर कब तक आने वाला है तो दोस्तों इनी सवालों का मैं आपको जवाब देने की कोशिस करूँगा उमीद है कि आप मेरी बास से सहमत होंगे और अपनी तैयारी बरकरार रखेंगे तो बिना देरी किये चलिए सीधा इन सवालों का आपको उत्तर देने की कोशिस करता हूँ तो दोस्तों काफी ज़्यादा न्यूज पेपर में और आपको अन्य वेब साइट उपर ये एक अकबार की कटिंग देखने को मिल रही होगी ठीक है जो पहले काफी पहले की पोश्ट की गई है कि लोकसबा चुनाओ के बाद होगी 5000 दरोगा की बरती दोस्तों ये बात तो सच है कि 5000 की दरोगा की बरती नई आने वाली है लेकिन आखिर कब तक इन लोगों ने इसमें कहा था कि दिसंबर तक जारी हो जाएगा इस दरोगा बरती का परिनाम दोस्तों दिसंबर तक जारी करने के लिए इस बरती को इने कब तक स्टार्ट करना होगा इसकी जानकारी मैं आपको इसके अंदर पूरी से दूँगा लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यूपी पुलिस में जो अब की बार एज लिमिट रहने वाली है वो 21 से 28 साल ही रहेगी ठीक है और दोस्तों इसके अंदर जो क्वालिफिकेशन है वैसे तो आप लोगों को पता होगा लेकिन जिन लोगों को नहीं पता दोस्तों ग्रेजुएट लिविल पर ये द्रोगा के फोम आते है ये तो आपको पता होगा और जो इसमें फिजिकल होगा वो आपका 4.8 किलोमेटर की रेस ठीक है 28 मिनट के अंदर आपको करनी है ये भी आपको पता होगा और दूसरा दोस्तों इसमें जो हाइट होती है ये आपकी 168 सेंटिमिटर होती है ठीक है जर्नल ओविशी के लिए और एस्टी वालों के लिए 107 सेंटिमिटर ठीक है और SC वालों के लिए भी 168 रहेगी और जो फीमेल के लिए होती है उनके लिए जर्नल OVC और SC 152 सेंटीमिटर और ST वालों के लिए 147 सेंटीमिटर ठीक है दोस्तों और जो इसमें चेश्ट मांगी जाती है केवल पुरुशों के लिए वो दोस्तों 79 से 84 ठीक है बिना फुलाई 79 और फुलाओ के साथ 84 और जो इसका रिटन एग्जाम होता है वो दोस्तों आपको पता है कि उसमें 40-40 कोश्चन मिलते हैं जैसे कि पिछली परिक्सा में हुए थे इस बार भी वही पेटर्न रहने वाला है यानि के टोटल आपके 160 कोश्चन होंगे ठीक है जिसमें 40 कोश्चन मैट के 40 रीजनिंग के 40 हिंदी के और 40 आपके जीके के जिसके अंदर सविदान और मुलिविदी पर विसेज ध्यान दिया जाता है ठीक है दोस्तों और इसमें हर सब्जेक्ट में 50% लाना आनिवारिय है ये भी आपको पता होगा तो दोस्तों ये तो थी बात कि भरती में क्या चाहिए और कितना फिजिकल है क्या हाइट है क्या चेश्ट है और रिटेन एक्जाम कैसा है अब मैं आपको बताता हूं कि भरती लगबग आएगी कब तक जैसा कि इन्होंने इलेक्शन से पहले य परिणाम जारी तो दोस्तों इस हिसाब से अगर आप देखे ऑलेक्सन तो हो चुके लेकिन भरती के बारे में कोई अप्डेट तो नहीं है लेकिन जो इन्होंने ये बात कही है कि दिसमबर तक जारी हो जाएगा परिणाम इसके लिए दोस्तों इन्हे अक्टूबर में अगर ये October में आपका return exam लेंगे तो दोस्तो उस हिसाब से ही December तक result final करेंगे तो यानि कि आपका return exam October में होगा और October में अगर return होगा तो form कब से चलेंगे लगबग आपके September या September से पहले आपके ये दरोगा के 5000 पोश्ट के form ये लगबग है साथ 5000 ठीक है ना ऐसा कुछ नहीं है कि complete 5000 आएगी 32 में हो सकते है तो दोस्तो सितंबर के आसपास October सितंबर, October में आपका exam ये ऐसा भी हो सकता है कि सितंबर के first week या दोस्तो आपका अगस्त के last तक ठीक है इसका notification आजएगा और form बरने start हो जाएगी तो आपको ध्यान अखना है कि इन लोगों ने December तक परिनाम जारी करने की बात की है तो October में October या November फर्ष्ट तक इन्हें exam लेना होगा ठीक है दोस्तो तो ये तो थी द्रोग अगई बात अब बात करते हैं हम कि कि आपका जो फायर में और जेल वार्डर की परिक्सा है आखर ये कब तक होगी दोस्तो आपको पता होगा ये form आपके जनवरी 2019 में आये थे ठीक है जो इसमें पहले बताया गया था कि चुनाव के एकदम बाद यानि कि जून के फर्ष्ट वीक में लगबग आपका एक्जाम ले लिया जाएगा लेकिन दोस्तो ऐसा कुछ नहीं हुआ ठीक है ना तो ये जो आपकी पोश्ट थी ये फ्टावन सो पाँच की पोश्ट थी जिसमें आपका सेलेबस था 37 नमबर का मैथ वो ये यूपी पिलिस कॉंस्टेबल वाला 38 नमबर के आपके रिजनिंग ठीक है 38 नमबर के आपकी जीएस और 37 नमबर का आपका हिंदी ठीक है दोस्तो 150 कोश्चन थी इसमें कुल और आपका समय था 2 गंटे और निकेटिव मार्किंग 1 बाइ 4 की ठीक है ना ये आपको पता होगा लेकिन दोस्तो जो इसका परिक्सा होने वाली है उसके बारे में इन्होंने पहले जो बात की थी वो की थी कि जून के फर्ष्ट वीक तक यानि के चुनाओ के बाद एकदम ले लेके एकजाम आपका तो यानि के जून के फर्ष्ट वीक तक इन्हें एकजाम ले लेना चाहिए था लेकिन दोस्तो अब जो हिसाब लगता है उसके अनुसार इन्हें जुलाई के फर्ष्ट वीक तक तक तो आपका एकजाम हर हाल में लेना ही होगा ठीक है ना क्योंकि इलेक्सन में ये काफी ज़्यादा बीजी थे और अब फिरी होने के बाद जो इनकी पहली परिक्षा जो इनके दौरा यानिके भरती बोर्ड के दौरा जो पहले नंबर का काम किया जाएगा वो फायरमेन और जेल वर्डर की परिक्षा का ही देखा जाएगा तो सबसे पहले नंबर पर इसी को ये सोट आउट करेंगे ठीक है ना तो आपके जुलाई के फर्स्ट वीक तक इसका एकजाम हो जाएगा जहां तक उम्मीद है ठीक है एक खबर आ रही थी कि 28 मई तक आ जाएगा लेकिन ये भी पुखता नहीं थी ठीक है ना अधूरी आदियोदूरी जानकारी थी कि 28 मई तक आपका रिजल्ट आ जाएगा ठीक है कुछ लोग बोल रहे थे काफी ज़्यादा साइट पर इदर उदर से 28 मई की बात निकल कर आ रही थी लेकिन ऐसा सच नहीं था ठीक है ना अगर 28 मई तक आ जाता तो आपको पता लग जाता लेकिन आज आपकी 20 तारिक हो चुकी है 20 जून तो दोस्तो इसका जो कॉंस्टेबल का 99568 का रिजल्ट आना है ये आपका जून के लास्ट यानि के लास्ट वीक में या आपका जुलाई के फर्ष्ट वीक में आ जाना चाहिए ठीक है ना तो दोस्तो जून के लास्ट या जुलाई के फर्ष्ट वीक में आपका कॉंस्टेबल 99568 का रिजल्ट आ जाएगा ठीक है बाकी लगतार आप हमारे चैनल को देखते रहे अगर कोई भी नई अपडेट या कोई भी ओफिसल अपडेट मिलती है तो हम आपको तुरंट अपने चैनल के माद्यम से अवगत करा देंगे तो दोस्तों आप यूपी दरोगा और फायरमेन जेल वार्डर की परिक्षा और कॉंस्टेबल उन्हेंचे 1568 का जो रिजल्ट का इंतिजार कर रहे थे इस रिजल्ट का तो आप इंतिजार कर रहे थे यह मैंने आपको बताया कि जुलाई के फर्ष्ट या जून के लाष्ट में आ जाएगा और जो फायरमेन के आपकी परिक्षा है इसके बारे में मैंने आपको बताया कि यह आपका जुलाई के फर्ष्ट वीक में ही ले ली जाएगी ठीक है ना रिजल्ट और इसकी परिक्षा यह दोनों लगबग एक साथ ही होगी या आपको ध्यान रखनी है और दोस्तों जो दरोगा भरती आने वाली है यह आपकी अगस्त लाष्ट या आपका सितंबर में आ जाएगी आप अपनी तैयरी बरकरार रखे जिससे आपको कोई परिसानी बाद में ना देखनी पड़े दोस्तों अगर आपको मेरे दुआरा बताई गई है जानकरी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले और दोस्तों साथ में बेल आइकन को भी दबा ले और वीडियो को लाइक और शेयर जादे से जादा करे जिससे हम आपको कोई भी नई अपडेट या कोई भी नई जानकरी समय समय पर वुलब्द कराते रहे तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ फाइदा होगा ठीक है ना आप अपनी परिक्सा की तैयारी करते रहे क्योंकि यूपी पुलीस द्रोगा की भरती आने वाली है और फायरमेन और जेल वर्डर की परिक्सा तो आपकी होने ही वाली है तो अपनी तैयारी आप बरकरार रखें जिससे आपको काफी जादा मतद मिलेगी इस बार ऐसा होगा कि कोंस्टेबल में बंदे चले जाएंगे और फायरमेन जेल वर्डर की परिक्सा पर असर पड़ेगा उस चीज़ का तो ये बात आप ध्यान में रखें और अपनी परिक्सा की अच्छी तरीके से तैयारी करें ठीक है दोस्तों बाकि अमारे चैनल पर आपको इस्ट्री पॉलिटी जियोग्रफी और हिंदी ठीक है इन सभी की वीडियो उपलब्द है पले लिस्ट पर जाकर मासे आप देख सकते हैं तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ धन्यवाद